एंसेपी नेता शरत पवार पर शिवसेना का बड़ा हमला आखिर शिवसेना ने अजित पवार को क्यों कहब है साथ महराथ में हाथ से सत्ता फिसलते ही शिवसेना आग बबुला करी युना सिर्फ बीचुपी पर ताबर तोड हमले बोल रही है बलकि एंसेपी से बगावत करने वाले अजीत पवार के खिलाफ भी आग उगल रही है इसी कड़ी में शिवसेना ने एक बार फिर से अपने मुख्य पत्र सामना के जरिये एंसेपी प्रमुक्षरत पवार के भीजिए अजीत पवार पर जमकर हमला बोला जीहां महराश के सियासी उठापटक के भी शिवसेना ने अपने मुख्य पत्र सामना में डिप्टे सीम की शपत लेने वाली अजीत पवार को भैसा कराट दिया शिवसेना ने लिखा है कि बीज़ोपी को बहमत मिलना मतलब भैसे से दूद दूहने जैसा होगा शिवसेना ने कहा कि अजीत पवार के रूप बीज़ोपी ने एक भैसे को अपने बाड़े मिला कर बांग दिया और भैसे से दूद दूहने के लिए ऑप्रेशन कमल यूजना बनाई शिवसेना ने कहा है कि बीज़पी ने सत्ता हासल करने के लिए अचार और नीती को ताफ पर रख दिया है सत्ता के लिए उनकी किसी भी स्तर पर जाने की तैयारी है लेकिन कुछ भी हो जाए वो विधायन सभा में बहमत का आपड़ा नहीं चुपाएं अब तुम्हारे पास बहमत है ये देखकर ही राज़ेपाल ने शपत दिलाई है ऐसा तुम कह रहे हो ना तो फिर ऑपरेशन कमल जैसी उठाई गिरी क्यों हम उन्हें इस उठाई गिरी और भैसा गिरी के लिए शुपकाम नहीं देते है लेक में आगे लिखा गया है कि आज राज़े में हर तरफ बीज़ेपी की थूठी हो रही है वैसे कि गंदगी बीज़ेपी के स्वच और पारदर्शक जैसे चेहरे पर गुणने से ये मोदी भी बेचैन हो गए होगी और उनके लोग इस भ्रम में थे कि अजीद पवार एंसीपी को तोड़ कर 25-30 विधाय को बुले कर दीज़ेपी के बाड़े में आ जाएंगे अजीद पवार की ये कथित बगावत बालू पर घदे के मूतने पर हुई गंदगी जैसी हो गई है पार्टी ने आगे कहा है कि महराश्ट में जो कुछ हो रहा है उसे नाटक कहना रंगमंच का अपमान है हाथ में सत्ता है जाच एजन्सियां है भरपूर काला पैसा है और इसके दिमाग पर राजशनीती में मंच जहा उमात लाने की कोई सोच रहा होगा तो ये शिवराय के महराश्ट का अपमान है बास्तों में महराश्ट में फिलहाल जो राजशनीती का स्तिर्ता है वो बीज़ुपी के चलते उनकी व्यविसाइक प्रिति के चलते और फसाने की कला की वज़ा से है पहले उनने शिवसिना जैसा मित्र खो दिया और अब वो श हुआ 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 है